Hello guys, welcome to my channel. आज हम करने वाले हैं अपने nails for the Valentine day. तो मैंने यहाँ पर अपने जो पहले मेरे बड़े हुए nails थे उनको मैंने ट्रिम कर लिया है। ट्रिम खुद के nails ट्रिम होने बहुत ज़रूरी है, तभी हम नेल एक्सटेंशन अप्लाई करेंगे। तो मैंने ना nails को ट्रिम करने के बाद अच्छे से उसको शेप में मेंटेन करके रखा है, फिर हमें प्रॉपर शेप चाहिए उसकी। उसके बाद फिर मैंने उसको फाइलर की हेल्प से थोड़ा थोड़ा फाइल कर लिया ताकि हम स्टिक कर सकें। तो ये मैंने nails फेक नेल अप्लाई किए हैं। इसमें से जो मेरी अपनी शेप के हैं मैच करते हैं उससे मैं मैच करके अलग निकाल लूँगी। nails को पहले मैच करना बहुत ज़रूरी है कि आपकी फिंगर पे कौन सा नेल फिट होगा। उसके बाद जो nails मैंने सिलेक्ट किए हैं, सिलेक्ट किए हुए nails पर मैं अप्लाई कर रही हूँ ग्लू। ग्लू की हेल्प से मैं इनको अप्लाई कर लूँगी। और इसको जब अप्लाई करते हैं आप nails पे भी अप्लाई करें, nails पे भी और ख़ुद के nails पे भी और फेक वाले nails पे भी अप्लाई करके इसको स्टिक कर लेंगे। तो ये स्टिक करने के बाद वाइट वाइट से ऐसे दिखते हैं, आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं। अब मैं नेल पेंट अप्लाई कर रही हूँ। वैलेंटाइन डे है कि ऑब्वियसली रेड कलर आएगा, तो मैंने साथ में कॉम्बिनेशन में सिल्वर कलर चूज़ किया है। मैंने एक एक नेल छोड़कर रेड कलर को अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं सिल्वर को अप्लाई कर लूँगी। आप इसको डबल कोट कर ले ताकि अच्छे से कलर इन्हेंस हो, क्योंकि नीचे हमारा जो बेस कलर है वो वाइट कलर में है। तो इसको अच्छे से अप्लाई करने के बाद थोड़ा ही देर के लिए सुखा लेंगे। सुखाने के बाद हम अपना इस पर nailart करेंगे। तो मैंने यहाँ पे nailart स्टार्ट किया है। सिल्वर पर मैंने रेड कलर से किया है और रेड पर मैंने सिल्वर कलर से किया है। यहाँ आप वीडियो में आपको देखकर बाकी आइडिया लग जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर फ्लावर बनाया टूथपिक की हेल्प से, थोड़ा नेल पेंट पॉलीथीन पर लगा के उस पर मैंने छोटा सा फ्लावर ऐड कर लिया है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, एक्साइटिंग लगा और काफ़ी अच्छा है। पार्लर में काफ़ी महंगा पड़ता है तो घर पे खुद से कर सकते हैं हम। आप इसको रिमूव करके भी रख सकते हैं, आप रीअप्लाई भी कर सकते हैं इसको कभी भी ग्लू की हेल्प से। तो ये इस तरह का रिजल्ट आया है हमारा नेल एक्सटेंशन का। आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं। Subscribe the channel.